हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, cheque bounce के मामलों में जमानत कैसे लें, बहुत सारे लोगों का यह क्वेश्चन होता है। आज हम इस बात पर वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। cheque bounce यानी सेक्शन 138 नेगोटिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट यानी जो cheque bounce के मामले होते हैं वो इस धारा के अंतर्गत आते हैं। इसके अंदर जमानत यानी bail कुछ इस प्रकार ली जाती है। अगर न्यायालय द्वारा आपको समन जारी किया जाता है तो कई बार ऐसा होता है कि व्यक्ति न्यायालय में उपस्थित नहीं हो पाता है। ऐसी स्थिति में न्यायालय के द्वारा जमानती वारंट इशू कर दिया जाता है और जमानती वारंट के अंतर्गत न्यायालय में आपको एक वकील नियुक्त करना होता है और न्यायालय के समक्ष हाजिर भी होना होता है। आपका वकील आपकी पैरवी करते समय तर्क देता है और न्यायालय से जो जमानती वारंट में जमानत मंजूर कर लेती है। इसके बाद आपको जमानती मुचलके न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करने होते हैं और न्यायालय के आदेश के अनुसार जो भी जितनी भी जमानत न्यायालय ने आदेश में लिखी होती है उतनी ही राशि का जमानत के दस्तावेज आपको लगाने होते हैं, जो कि आपकी जमानत लेता है। उसके बाद आपको जमानत मिल जाती है। आशा है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।